Good morning students. Worksheet one में हमने डेज नेम पर डिस्कस किया था। आज हम चैप्टर My Funday की रिवीजन worksheet-2 करेंगे, जिसमें हम months name पर डिस्कस करेंगे। ओके, 12 मंथ्स का 1 ईयर होता है। ओके, जिसमें फर्स्ट मंथ क्या है? जनवरी, J A N U A R Y, जनवरी, जिसमें 31 डेज हैं। Okay, second month February, F E B R U A R Y, February, जिसमें 28 और 29 डेज होते हैं, यानी या तो 28 डेज का फरवरी मंथ होगा या 29 डेज का फरवरी मंथ होगा। हर 4 वर्ष में जो फरवरी में कितने डेज होते हैं? 29, जिसे लीप वर्ष कहते हैं। जिस साल फरवरी में 29 डे होते हैं उस दिन उसे हम क्या कहते हैं? लीप वर्ष। थर्ड मंथ होता है March, M A R C H, March, जिसमें 31 डेज होते हैं। Fourth month April, A P R I L, April, इसमें 30 डेज होते हैं। फिफ्थ मंथ है मई, एम ए वाई, मई, जिसमें 31 डेज होते हैं। ओके, सिक्स मंथ है जून, जे यू एन ई, जून, यानी जिसमें कितने डेज होते हैं? 30। ओके, सेवन मंथ है जुलाई, जे यू एल वाई, जुलाई, इसमें भी 31 डेज होते हैं। फिर है eight month August, A A U G U S T, August, इसमें 31 डेज होते हैं। नाइन मंथ है सितंबर, S E P T E M B E R, सितंबर, इसमें 30 डेज होते हैं। Okay, tenth month October, O C T O V E R, October, जिसमें कितने डेज होते हैं? 31। फिर है नवंबर, N O V E M V E R, नवंबर, इसमें 30 डेज होते हैं। और ईयर का लास्ट मंथ होता है दिसंबर, यानी बारहवां मंथ, ट्वेल्व मंथ में जो लास्ट डे मंथ होता है दिसंबर, D E C E M V E R, दिसंबर, इसमें कितने डेज होते हैं? 31 डेज होते हैं। ओके, अब हमें क्या करना है? इन मंथ और डेज को, मंथ के जो डेज होते हैं उनको लर्न करना है, यानी किसी ना किसी मंथ में 31 या 30 डेज होते हैं और केवल एक फरवरी का मंथ होता है जिसमें 28 और 29 डेज होते हैं। ओके, आपको ये सब लर्न करना है। अब इसी मंथ के उस पर आपकी एक्सरसाइज है फिलअप इन द ब्लैंक्स, यानी आपको ये फिलअप्स भरने हैं। जैसे Wednesday comes after Tuesday, यानी जो वेडनेसडे है वो किसके बाद आता है? ट्यूसडे के। ऐसी सेकंड में एक बॉक्स बना है, उसमें लिखा है कम्स आफ्टर थर्सडे, यानी थर्सडे के बाद कौन सा डे आता है? फ्राइडे, ओके। और फिर बॉक्स बना है, उसमें कम्स आफ्टर फरवरी, यानी फरवरी के बाद कौन सा मंथ आता है? मार्च। तो आपको यहाँ पे मार्च लिखना है। डैश कम्स आफ्टर सितंबर, सितंबर के बाद कौन सा मंथ आता है? अक्टूबर। तो आपको यहाँ पर अक्टूबर की स्पेलिंग लिखनी है। The seventh month of a year is, यानी सातवां महीना, साल का सातवां महीना कौन सा होता है? जुलाई। आपको यहाँ पे जुलाई की स्पेलिंग लिखनी है। The eighth month of a year is, आठवां मंथ कौन सा होता है? कौन सा होता है? अगस्त। तो आपको यहाँ पे अगस्त की स्पेलिंग लिखनी है। The last month of a year is December, यानी ईयर का लास्ट मंथ कौन सा होता है? दिसंबर। यहाँ पे आपको दिसंबर की स्पेलिंग लिखनी है। The Republic Day falls in a month of, यानी रिपब्लिक डे कब मनाया जाता है? जनवरी के महीने में, जिसको आप क्या कहते हैं? छब्बीस जनवरी भी कहते हो ना, तो यहाँ पे आपको जनवरी की स्पेलिंग लिखनी है। The Teachers Day falls in the month of September, यानी फाइव सितंबर को आप बनाते हैं ना टीचर डे, तो आपको यहाँ पर सितंबर की स्पेलिंग लिखनी है। The Independence Day falls in the month of August, यानी जिसे आप स्वतंत्रता दिवस कहते हैं, पंद्रह अगस्त को मनाते हैं ना, तो यहाँ पर आपको अगस्त की स्पेलिंग लिखनी है। Your birthday falls in the month of, आपका बर्थडे कब पड़ता है? जिस मंथ में आपका बर्थडे आता है आप उस मंथ की यहाँ पर स्पेलिंग लिखेंगे। फिर ये जो डैश है ट्वेल्व नंबर में, यानी मंथ मेक्स ए ईयर, कितने महीने का, कितने महीने में एक ईयर बनता है, तो यानी बारह, यानी twelve months make a year, आपको यहाँ पर ट्वेल्व लिखना है। फिर डेज मेक ए वीक, कितने दिन से एक सप्ताह बनता है, एक वीक बनता है, यानी सेवन डेज का makes a week. Okay, the month April has, कितने दिन होते हैं अप्रैल में? थर्टी डेज, यहाँ पे लिखेंगे आप। द मंथ जुलाई हैज़, कितने डेज होते हैं जुलाई में आप बताइए? थर्टी वन, आप यहाँ पे थर्टी वन लिखेंगे। Okay, the Gandhi Jayanti falls in the month of October, यानी गांधी जयंती आप दो अक्टूबर को मनाते हैं ना गांधी जी का बर्थडे, तो वो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे? अक्टूबर लिखेंगे। ओके, आपको मंथ्स नेम और डेज नेम की स्पेलिंग याद करनी है और उनमें कितने दिन होते हैं, वो कौन से डेज में आते हैं, सेवन फोर कौन से नंबर में आते हैं, ये सब लर्न करके आपको अपनी नोटबुक में नीट नीटली करना है और Months name और डेज नेम को आपको लर्न करना है। Okay, thank you, have a nice day.